हेलो एवरीवन, तो कैसे आप सब, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने ही चैनल Study Buddy में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Jamia school entrance class 9th के प्रीवियस ईयर पेपर के सोल्यूशन के बारे में। अगर आपको 5 ईयर के पेपर चाहिए, 5 ईयर, एक दो साल के नहीं, 5 ईयर के पेपर चाहिए, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। इसी चैनल पर आपको, इसी चैनल पर आपको सारे पेपर का सोल्यूशन मिल जाएगा। ये पहला पार्ट है जो इसमें 2023 के मैथ्स को कवर किया जा रहा है। इसके बाद science, S S T, then English को कवर किया जाएगा। अभी 2013 का, 2023 का सोल्यूशन दिया जा रहा है, उसके बाद 2022 का सोल्यूशन होगा, फिर 2021 का सोल्यूशन होगा, फिर 2020 का होगा और लास्ट में 2019 का सोल्यूशन आपके साथ प्रोवाइड किया जाएगा। सभी का सभी सोल्यूशन प्रोवाइड होगा और उतनी जल्दी जल्दी आएगा ये सोल्यूशन जितना जल्दी, जितने ज़्यादा ज़्यादा लोगों तक आप शेयर करेंगे, जितने ज़्यादा व्यूज़ आएगा उतनी ही जल्दी क्या होगा, अगला पेपर का सोल्यूशन आप लोग को मिल जाएगा, उतनी ही जल्दी आप लोग को अगले पेपर का सोल्यूशन मिल जाएगा। तो ये पेपर को सॉल्व करने से पहले कुछ लोग को स-, अ, कुछ लोगों को डाउट है सिलेबस के बारे में, तो ये पहले सबसे पहले हम क्या करते हैं, सिलेबस के बारे में आपसे डिस्कस करके देन क्वेश्चन पेपर का सोल्यूशन के हम बात करते हैं। और इस पेपर को डाउनलोड करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, अ, टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाना है। टेलीग्राम चैनल पर आपको, अ, लिंक प्रोवाइड करा दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो पेपर को। तो आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि पेपर का सिलेबस क्या है। जो पेपर का सिलेबस में 25 क्वेश्चन आपके इंग्लिश से आएंगे, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। आप देखिए, और इसमें जो 25 है, 25 में, अ, लगभग 15 से लेकर 20 क्वेश्चन ग्रामर से होते हैं, 15 से लेकर 20 क्वेश्चन ग्रामर से होगा। और फिर एक दो क्वेश्चन आपको, अम, मतलब इसके जीके से आ जाएगा, इंग्लिश जीके से आ जाएगा, अगर कोई बुक का नाम, किसी ऑथर का नाम, कुछ इस टाइप का क्वेश्चन आ जाएगा। बाकी 30 क्वेश्चन आपके मैथमेटिक्स से आएगा और आपका 25 क्वेश्चन साइंस होगा और 20 क्वेश्चन सोशल साइंस होगा। कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है तो आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आने हैं, कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है तो सारे क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करके आने हैं। तेरह आपका सिलेबस, डिटेल सिलेबस का वीडियो भी एक चैनल पर पड़ा हुआ है, अगर आप देखना चाहें तो सर्च करके देख सकते हैं। डिटेल सिलेबस उसमें है कि कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आइए पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका कि for any natural number n greater than 1 which of the following triple, triplet is a Pythagorean. तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट होता क्या है? पाइथागोरियन ट्रिपलेट होता है कि जो तीन नंबर है, तीन नंबर पाइथागोरियन ट्रिपलेट तब कहलाएंगे जो सबसे बड़ा नंबर, जिसे हम हाइपोटेनियस बोलते हैं, हाइपोटेनियस के square is equal to base के स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर के स्क्वायर। अगर ट्रिग्नोमेट्रिक के सेंस में देखें, अगर हम ट्रिग्नोमेट्रिक सेंस में देखें तो हम इसको बोलेंगे, ठीक है, कि ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, फॉलो कर रहा है तो राइट ट्रायंगल है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट को फॉलो कर रहा है तो जो साइड है वो राइट ट्रायंगल के साइड है, राइट ट्रायंगल के साइड है। अगर इन जनरल सेंस में बात करें, जनरल सेंस में बात करें, मान लो तीन नंबर है A B C, A is less than B, अब B is less than C, ये एक हमारे पास कुछ पैटर्न है। तो यहाँ पर क्या होगा, जो सी का स्क्वायर है, जो सी का स्क्वायर है वो ए स्क्वायर प्लस बी के स्क्वायर के सम के बराबर होगा, ए और बी के स्क्वायर के सम के बराबर होगा। अगर कुछ ऐसा पैटर्न मिला तो उसे हम पाइथागोरियन ट्रिपलेट कहते हैं, ऐसा कुछ पैटर्न मिलेगा तो उसे हम पाइथागोरियन ट्रिपलेट बोलते हैं, ठीक है।
तो देखिए कह रहा है कि क्वेश्चन में पहले ही बोल दिया कि आ, एक मिनट हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। देखिए एक मिनट पहले ही बोल दिया है कि greater than greater than one, greater than one बोल दिया है और नेचुरल नंबर की बात कर रहा है, नेचुरल नंबर की बात कर रहा है ग्रेटर वन। तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं जाना है, ज़्यादा दूर नहीं जाना, आपको सीधे एन की वैल्यू टू पुट कर देनी है, N is equal to two put कर देनी है। कुछ लोग को डायरेक्ट इसका आंसर पता होगा, कुछ लोग को डायरेक्ट आंसर पता होगा तो सीधे ऑप्शन सी पर टिक कर देंगे, लेकिन जिसको नहीं पता है इसको सॉल्व कैसे करना है उसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। क्योंकि आप लोग जो इंग्लिश है उसको देख के टिक कर दो, साइंस देख कर टिक कर दोगे, एस एस टी देख कर टिक कर दोगे, जो टाइम आपका लेगा वो मैथमेटिक्स ही लेगा। अगर क्या पता आपको एक क्वेश्चन आपने पढ़ा नहीं है, अगर जो तरीका बता रहा हूँ उस तरीके से भी आप निकाल सकते हो। अगर आपने पढ़ा नहीं है तो सॉल्व करके भी मैथमेटिक्स क्वेश्चन मतलब सॉल्व करके भी निकाला जा सकता है आंसर। बाकी इंग्लिश हो गया, एस एस टी हो गया, इसको सॉल्व करके नहीं निकालोगे, आ रहा है तो ठीक है, नहीं आ रहा तो आप साइड कर दोगे उस क्वेश्चन को। लेकिन इसमें क्या है कि थोड़ा सा आप कुछ कैलकुलेशन करके उन्नीस बीस करके आप आंसर निकाल सकते हो। तो आइए देखते हैं, पहले में रखते हैं एन की वैल्यू टू, टू रखेंगे तो देखिए टू हो जाएगा और टू के स्क्वायर हो जाएगा फोर माइनस वन थ्री आ जाएगा और टू के स्क्वायर यहाँ पर फोर प्लस वन फाइव हो जाएगा। अब देखिए क्या है, ए न, ए जो नंबर है, तीन नंबर है, क्या इस कंडीशन को फुलफिल कर रहे हैं। तो आइए टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा, मतलब सबसे बड़ा नंबर फाइव है तो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और इधर टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा और थ्री का स्क्वायर नाइन। हमें पता है कि ये दोनों का सम जब करेंगे तो ट्वेंटी फाइव के बराबर नहीं आएगा, तो ऑप्शन नंबर ए चला गया। अब ऑप्शन नंबर बी में आते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी में two two into two four हो जाएगा, कॉमा या टू के स्क्वायर फोर हो जाएगा, कॉमा टू के square four plus one five. तो यहाँ पे देखिए देख रहे हैं ट्वेंटी फाइव का मतलब जो फाइव सबसे बड़ा नंबर है तो इसका स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा और सिक्सटीन प्लस सिक्सटीन क्योंकि फोर का square sixteen plus sixteen is not equal to twenty five. तो ये भी देखिए थर्टी टू हो जाएगा, thirty two is not equal to twenty five, thirty two is not equal to twenty five, इसका मतलब ये भी नंबर बराबर नहीं है, तो इसको भी छोड़ देंगे, इसको भी हम छोड़ देंगे। अब आइए ऑप्शन नंबर सी पे चलते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी कितना है, टू का square two two into two four हो जाएगा, कॉमा ये हो जाएगा टू का square four minus one three आ जाएगा और यहाँ कितना हो जाएगा टू के स्क्वायर प्लस टू के स्क्वायर, हाँ टू के square four plus one five. अब देखिए इसमें इसमें भी बड़ा नंबर कौन सा है, इसमें बड़ा नंबर फाइव है तो फाइव के स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा और फोर के स्क्वायर सिक्सटीन हो गया, थ्री के स्क्वायर नाइन हो गया। हम देख रहे हैं इन दोनों को जब ऐड करोगे आप, ऐड करोगे तो ट्वेंटी फाइव मिल जाएगा। तो देखिए दोनों बराबर हैं, left hand side is equal to right hand side, इसलिए पाइथागोरियन ट्रिपलेट आपका क्या हो जाएगा, आपका two n n square minus one n square plus one, ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट। अब इसे याद कर लो आप, अब डायरेक्ट इसे याद कर लो, एग्जाम में आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं, सीधे इसी जैसा ऐसा क्वेश्चन आ रहा है तो सीधे टिक करके देख लो, सीधे टिक करके देख लो। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम <clears throat> क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू में पहले ही मैं फिगर बना चुका हूँ जिससे कि टाइम आपका ज़्यादा कम से कम टाइम में क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा कवर हो जाए। कर the diagonal of a parallelogram, तो डायगोनल पैरेललोग्राम के डायगोनल क्या होते हैं, और एक क्वेश्चन एक और मैं अगर फिगर बना दूँ यहाँ पर, सपोज that हमने स्क्वायर बना दिया, तो देखिए स्क्वायर और रेक्टेंगल, स्क्वायर रेक्टेंगल इनके डायगोनल क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, इनके डायगोनल इक्वल होते हैं। लेकिन क्या सभी पैरेललोग्राम, क्योंकि यहाँ पर पैरेललोग्राम का बात कर रहा है, यहाँ पर किसकी बात बोला है, पैरेललोग्राम की बात बोला है, क्या सभी पैरेललोग्राम के डायगोनल इक्वल होते हैं? तो देखिए स्क्वायर के डायगोनल इक्वल है, अगर हम स्क्वायर के डायगोनल की बात करें, अगर हम रेक्टेंगल के डायगोनल की बात करें तो इक्वल है। लेकिन जो नीचे फिगर गिवन है क्या इसके भी डायगोनल इक्वल है, लेकिन ये है तो पैरेललोग्राम। तो देखिए यहाँ पर यहाँ इक्वल है, यहाँ इक्वल है, यहाँ इक्वल नहीं है, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए चला जाएगा, ऑप्शन नंबर एक नहीं सही है। अगर आप बाइसेक्ट ईच अदर, <clears throat> by देखिए सेक्ट मतलब होता है काटना, बाई मतलब इक्वल पार्ट में काटना, दो इक्वल पार्ट में काटने को हम बाइसेक्ट बोलते हैं, दो इक्वल पार्ट में काटने को बाइसेक्ट बोलते हैं। तो देखिए जो लेंथ है वही लेंथ है, जो लेंथ है वही लेंथ ए है, तो इसका मतलब बाइसेक्ट कर रहे हैं यहाँ पर। सेम यहाँ देखिए जो लेंथ है वही लेंथ है, जो लेंथ है वही लेंथ है, तो यहाँ भी बाइसेक्ट कर रहा है। अब यहाँ भी देख लीजिए जो लेंथ ए है वो लेंथ ए है, जो लेंथ ए है वही लेंथ ए भी है, इसका मतलब है बाइसेक्ट कर रहा है। यहाँ पर क्या कर रहा है, बाइसेक्ट, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा, bisect each other, bisect each other. फिर कर रहा है bisect each other at a 90 degree, तो हमें पता है कि एमसीक्यूज में खाली एक ही ऑप्शन करेक्ट हो सकता है, तो हमें बी और सी और डी को पढ़ के अपना टाइम वेस्ट नहीं करना, लेकिन फिर भी मैं समझा रहा हूँ तो बता देता हूँ। देखिए इसमें 90 नहीं है, इसमें क्या बना रहा है, एक्यूट एंगल ऑब्ट्यूज बना रहा है, यहाँ पर एक्यूट बना रहा है, यहाँ पर ऑब्ट्यूज बना रहा है, यहाँ पर एक्यूट बना रहा है, तो यहाँ पर 90 नहीं है। और बाइसेक्ट अपोजिट एंगल, तो अपोजिट एंगल को भी बाइसेक्ट नहीं करते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 73 की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर 73 में बोला है कि how many, how many natural number lies between the square of two consecutive natural number. तो दो कंजुगेटिव नेचुरल नंबर के बीच में कितने, दो कंजुगेटिव, दो कंजुगेटिव नंबर की स्क्वायर के बीच में कितने नंबर लाई करते हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को। हालांकि आंसर तो पता है, लेकिन फिर भी आपको तो एक्सप्लेन करके दिखाना है। देखिए मान लेते हैं हमने दो नेचुरल नंबर ले लिया 1 एंड 2, कंजुगेटिव यही होगा, कंजुगेटिव मतलब एक के जस्ट बाद वाला दूसरा, एक के जस्ट बाद वाला, उनके बीच उनका स्क्वायर करें तो उनके बीच में कितने नेचुरल नंबर आएंगे, कितने नेचुरल नंबर आएंगे। तो देखिए 1 के स्क्वायर करेंगे तो 1 के स्क्वायर 1 हो जाएगा, 2 के स्क्वायर 4 हो जाएगा। तो इनके बीच में कौन से, कौन से नंबर आ गया, एक 2 आ गया और एक 3 आ गया। तो देखिए 2 नंबर आ गया, यहाँ पर जो 2 नंबर लिया उनका स्क्वायर किया तो 2 आ गया। अब हम क्या करते हैं, नंबर बढ़ाते हैं। अब हम क्या करते हैं, नंबर बढ़ाते हैं। हमने 2 और 3 ले लिया, हमने क्या लिया, 2 और 3 लिया। हमें पता है कि 2 का स्क्वायर 4 होगा और 3 के स्क्वायर 9 हो जाएगा। अब इनके बीच में कितने नंबर आ रहे हैं, 5 6 7 एंड 8। तो देखिए यहाँ पर 4 हो गए, ऊपर 2 मिल रहा था, यहाँ 4 मिल गए। अब देखते हैं और देखते हैं, हम 3 और 4 लिख के देखते हैं। हमने 3 और 4 लिखा, तो अब देखिए 3 के स्क्वायर कितना हो जाएगा 9, 4 के स्क्वायर 16 हो जाएगा, 4 के स्क्वायर यहाँ पर 16 हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं, इनके बीच में नंबर लिख लेते हैं 10 11 12 13 14 एंड 15। तो देखिए यहाँ, यहाँ पर कितने नंबर मिला, 1 2 3 4 5 6। तो देख रहे हैं कुछ पैटर्न आपको मिल रहा है, यहाँ 1 है तो 2 मिला, 2 है तो 4 मिला, 3 है तो 6 मिला।
ठीक है, इसका मतलब जो पहला वाला नंबर है उसका डबल क्या मिल रहा है, उसका डबल नंबर मिल रहा है। तो अगर एन नेचुरल नंबर बोला है तो कितना हो जाएगा, टू एन, कितना हो जाएगा, टू एन हो जाएगा। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, B is the correct answer हो जाएगा। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 74 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 74 में क्या बोला है, क्वेश्चन नंबर 74 में बोला है कि which property is use in equation given below. तो जो इक्वेशन गिवन आपको उसमें पुकार है कौन से प्रॉपर्टी का यूज़ किया गया है। तो देख रहे हैं 12 क्या हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, 12, अ, एक्स पर डिस्ट्रीब्यूट हो गया और 12 4 पर डिस्ट्रीब्यूट हो गया। 12 पर डिस्ट्रीब्यूट होकर ट्वेल्व एक्स बना, अ, सॉरी एक्स पर डिस्ट्रीब्यूट होकर ट्वेल्व एक्स बना दिया और 4 पर डिस्ट्रीब्यूट होकर four into, uh, twelve into four is equal to forty eight बना दिया। ठीक है, अब देखिए एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, हालांकि इसका आंसर हमें मिल गया डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ऑप्शन सी। अब आइए पहले ऑप्शन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। पहला ऑप्शन क्या है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। अब एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या है, मान लीजिए तीन नंबर ए बी सी, तीन नंबर है, किसी नेचुरल नंबर से बिलोंग कर रहे हैं, हमने नेचुरल नंबर से लिया, नेचुरल नंबर से बिलोंग करा दिया। अगर हम एडिटिव, अ, यहाँ पर देखिए एडिशन बोल दिया, प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन, तो प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन क्या है कि ए प्लस बी दोनों नंबर को हम सम करें, जितना रिजल्टेंट है उसको हम तीसरे नंबर के साथ सम कर दें, ए वैल्यू उसी के बराबर होगा अगर हम लास्ट के दो नंबर का सम जो भी रिजल्टेंट आए उसको पहले वाले नंबर से सम कर दें। इसे बोलते हैं additive inverse, additive sorry additive associative property of addition. और वही अगर मल्टीप्लिकेशन, एडिशन की जगह मल्टीप्लिकेशन कर दे तो कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे ए डॉट मतलब मल्टीप्लाई का साइन लगा देना है, ओनली मल्टीप्लाई का साइन लगा देना है, एडिशन का साइन हट जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, ये मल्टीप्लिकेटिव हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से ध्यान दीजिएगा। अब कम्यूटेटिव क्या होता है, आ, यहाँ भी एडिशन की बात किया तो हमें एडिशन, कम्यूटेटिव ओवर एडिशन लेना है। तो यहाँ पे हो जाएगा ए प्लस बी की वैल्यू बी प्लस ए के बराबर होनी चाहिए, ए प्लस बी की वैल्यू बी प्लस ए के बराबर होनी चाहिए। तो इसको हम बोलते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ए और बी हमने ऑप्शन देख लिया। अब हमारे पास सी इसका करेक्ट आंसर होगा, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर, अ, 35 की तरफ, 75 की तरफ। 75, हालांकि इस क्वेश्चन का 5 है, मतलब इस वीडियो का 5 है, लेकिन पेपर का 75 नंबर क्वेश्चन है। इसमें क्या बोला है कि Mohan is thinking of two number, दो नंबर के बारे में सोच रहा है मोहन। क्या सोच रहा है कि the greatest common factor is 4, उन दोनों का जो ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर है वो 6 है, सॉरी 6 है। Their least common multiple is 36, और उनका लीस्ट सबसे छोटा जो, अ, मतलब एलसीएम उसका, उन दोनों नंबर का एलसीएम कितना है 36। One of number is 12, find the other. अगर एक नंबर 12 है तो दूसरा नंबर कौन सा होगा। तो इस क्वेश्चन में आप एक फॉर्मूला याद रखिए, आपको डायरेक्ट यही वाला फॉर्मूला अप्लाई करना है कि L C M, L C M into H C F is equal to A into B. ये वाला फॉर्मूला आपको याद रखना है कि किसी नंबर का एलसीएम, अगर कि कोई दो नंबर है उनके एलसीएम और एचसीएफ को मल्टीप्लाई करें तो वही मिलेगा रिजल्ट हमें जो उन नंबर का प्रोडक्ट के बराबर होगा। ठीक है, तो एलसीएम कितना बोला है 36, तो हमने एलसीएम को 36 रखा, और एचसीएफ इसने बोला है 6 तो 6 रखा, और एक नंबर दिया है 12 तो हमने 12 रख दिया, और दूसरा नंबर हमें निकालना है तो हमने इसको बी रखा है एज इट इज।
अब देखिए थर्टी सिक्स इंटू सिक्स, और क्योंकि इसको इधर ट्रांसफर करेंगे तो डिनोमिनेटर में चला जाएगा तो ट्वेल्व आ जाएगा, is equal to B. Six one जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, टू वन जा टू, टू एटीन जा। तो बी की वैल्यू कितनी आ गई, हम यहाँ से मल्टीप्लाई कर मतलब इज इक्वल टू कर देंगे, B is equal to eighteen. तो बी की वैल्यू देखिए एटीन आ गई, तो करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या होगा, A is the correct answer हो जाएगा यहाँ से एटीन। ठीक है, आई होप क्लियर होगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव की तरफ, सेवेंटी सिक्स की तरफ। तो देखिए सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन में क्या बोला है, सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन में बोला है कि if three x plus three raise x plus y is equal to eighty one. अब देखिए पावर एक्सपोनेंट से है तो एटी वन को हम कितना लिख सकते हैं, eighty one is equal to three into three into three into three, तीन थ्री का नौ, थ्री सत्ताईस, तीन इक्यासी, एटी वन हो जाएगा। थ्री रेज फोर क्या लिख सकते हैं, थ्री रेज फोर, क्योंकि दोनों इक्वेशन है, एक, आ, दोनों का हमें क्या करना पड़ेगा, बेस बराबर करना पड़ेगा, तभी पावर इक्वल होगा। बेस बराबर करेंगे तभी क्या होगा, पावर इक्वल हो जाएगा, जिससे हम कंपेयर करके आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। तो आइए देखते हैं। तो हम पहले वाले इक्वेशन में लिख सकते हैं three raise x plus y is equal to three raise four. ठीक है, देखिए अब ये दोनों इक्वल टू का साइन यहाँ लगा हुआ है और दोनों का बेस बराबर, इसका मतलब पावर ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, इक्वल, इट इंप्लाइज क्या हो जाएगा, x plus y is equal to four हो जाएगा। पहला क्वेश्चन हो गया। सेकंड देखिए, सेकंड में लिख सकते हैं three raise four x minus y is equal to three raise eight. यहाँ से इम्प्लाइज कितना हो जाएगा, four x minus y is equal to eight. तो यहाँ से हम इसको कट भी कर सकते हैं, हम यहाँ से फोर वन जा फोर, फोर टू जा हम कट कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारे पास इक्वेशन क्या बन जाएगा, x minus y is equal to two, x minus y is equal to. इसको इक्वेशन नंबर वन मान लीजिए, इसको इक्वेशन नंबर टू मान लीजिए। अब इन दोनों को सॉल्व कर लीजिए। जब ऐड करेंगे तो देखिए y positive y negative cancel out हो जाएगा और x plus x two x हो जाएगा। Two x is equal to यहाँ से four plus two, four plus two six हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू आ गई three, x is equal to three मिल गया। अब एक्स वैल्यू थ्री मिल गया, किसी एक में रख के वाई की वैल्यू निकाल लीजिए, जिसे हम यही पुट कर लेते हैं। तो कितना हो जाएगा, three plus y is equal to four, तो वाई इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, four minus three is equal to one. तो एक्स की वैल्यू थ्री, वाई की वैल्यू वन, देखिए कहाँ पर है, एक्स की वैल्यू थ्री, वाई की वैल्यू वन, ऑप्शन नंबर ए में है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। आई होप क्लियर होगा। तो आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन में क्या है कि इसमें बोला कि if x and y are direct proportion then which of the following is correct. अब इसमें कह रहा है कि एक्स और वाई डायरेक्ट प्रोपोर्शन है तो कौन सा करेक्ट है। तो देखिए डायरेक्ट प्रोपोर्शन क्या होता है, इनवर्स प्रोपोर्शन क्या होता है। अगर ए, अगर ए और बी डायरेक्ट प्रोपोर्शन तो हम लिखेंगे A proportional to B. A को बढ़ाने पर बी बढ़ेगा तो डायरेक्ट कहलाएगा, ए को घटाने पर बी घटेगा तो भी डायरेक्ट कराएगा, लेकिन अगर एक को बढ़ाए दूसरा घटे, एक को बढ़ाए दूसरा घटे, या फिर एक को घटाए दूसरा बढ़े, ठीक है, तो एक को बढ़ाने पर दूसरा इसके अपोजिट में घटे, मतलब एक को बढ़-, बढ़ा रहे हैं तो दूसरा में चेंजिंग क्या हो रहा है, अपोजिट चेंजिंग हो रहा है। अपोजिट चेंजिंग होगा तो इनडायरेक्ट, अगर सेम वे में चेंज होगा तो डायरेक्ट प्रोपोर्शन। एक को बढ़ाने पर दूसरा बढ़ता है तो डायरेक्ट, एक को बढ़ाने पर दूसरा घट रहा है तो इनडायरेक्ट। ये इसको बोलते हैं डायरेक्ट प्रोपोर्शन। और A proportional to one by B, इसको बोलते हैं इनडायरेक्ट। ये क्या हो जाएगा, इनडायरेक्ट प्रोपोर्शन, ठीक है। तो अभी हमें पता है कि, अम, इसको लिख देते हैं इनडायरेक्ट, यह है डायरेक्ट, ठीक है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट। अब देखिए डायरेक्ट प्रोपोर्शन में अगर प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटता है, चाहे डायरेक्ट हो चाहे इनडायरेक्ट, तो वहाँ पर एक कांस्टेंट लगता है। तो हम लिख सकते हैं A is equal to K B, A is equal to K B, या फिर हम लिख सकते हैं A by B is equal to K. हालांकि यहाँ पर एक्स और वाई लिया था, हम, हम यहाँ पर ए और बी लिख, लिख लिए। तो देखिए ए बाई बी कहाँ, इस पोजीशन का मतलब एक्स बाई वाई कहाँ पर मिल रहा है, एक्स और वाई इज कांस्टेंट. यहाँ पर देखिए हमें कांस्टेंट मिल रहा है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। इसका क्या होगा, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। तो याद रखिए कि डायरेक्ट प्रोपोर्शन अगर एक को बढ़ाने पर दूसरा बढ़ रहा है और एक को घटाने पर दूसरा घट रहा है तो भी डायरेक्ट होगा। अगर एक को बढ़ाने पर दूसरा घट रहा है या फिर एक को घटाने पर दूसरा बढ़ रहा है तो उस केस में इनडायरेक्ट प्रोपोर्शन कहलाता है। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 78 की तरफ। अब देखिए 78 में क्या बोला है कि express the following in the standard form. तो स्टैंडर्ड फॉर्म में इसे एक्सप्रेस करना है। तो देख लीजिए कितने जीरो के बाद डेसिमल लगा हुआ है, डेसिमल किस कितने प्लेस पर है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 प्लेस पर क्या लगा हुआ है, डेसिमल लगा है। तो हम इसको कितना लिख सकते हैं, twenty one into ten to the power minus nine, ठीक है। लेकिन ये हमारे पास क्या है, स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं, स्टैंडर्ड फॉर्म में होता है कि एक आपका, मतलब एक ही नंबर क्या होना चाहिए, डेसिमल के लेफ्ट हैंड साइड होना चाहिए, एक ही नंबर डेसिमल के लेफ्ट हैंड साइड होना चाहिए। तो two point one into ten to the power क्या उतना हो जाएगा, माइनस का एट। ये आपका स्टैंडर्ड फॉर्म है, ये आपका स्टैंडर्ड फॉर्म है। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अच्छा एक बात और, एक बात और, क्या हो, क्या पता यहाँ पर डायरेक्ट पूछ ले, अगली बार इनडायरेक्ट पूछ ले, अगली बार इनडायरेक्ट पूछ ले, तो इनडायरेक्ट में क्या हो जाएगा, इनडायरेक्ट जब भी आएगा तो याद रखिएगा ये इनडायरेक्ट का है और ये डायरेक्ट का है, ठीक है। यहाँ पर इनडायरेक्ट हो जाएगा, इनडायरेक्ट प्रोपोर्शन, और ये हमारे पास क्या है, डायरेक्ट प्रोपोर्शन, ठीक है। दो, दो दोनों आपको याद होना जरूरी है, क्योंकि कभी-कभी इनडायरेक्ट पूछ लिया, अगली इस साल इनडायरेक्ट पूछ लिया तो आप सॉल्व मत करो, डायरेक्ट आंसर टिक कर दो। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 79 की तरफ। तो इसमें क्या पूछा है कि a cuboid has dash pair of identical face. अब देखिए एक क्यूबॉइड पहले, सबसे पहले हम क्या करते हैं, कंस्ट्रक्ट करते हैं क्यूबॉइड, जिससे कि आपको क्लियर हो जाए कि क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, ठीक है। ये हमारे पास हो गया, एक हम और बना लेते हैं क्यूबॉइड, अब हमने क्या करना है, इसको इससे मर्ज करा देनी है, इससे इससे मर्ज करा देनी है, जिससे कि देख प्रॉपर क्यूबॉइड का शेप ले ले। अब देखिए क्यूबॉइड हो गया, ये आपके सामने क्यूबॉइड हो गया। तो हम देख रहे हैं कि जो इसका फ्रंट फेस है, फ्रंट फेस है वही इसका बैक फेस भी है, ठीक है। जो इसका फ्रंट फेस है वही बैक फेस है, मतलब एक पेयर हो गया आइडेंटिकल, एकदम आइडेंटिकल है। जो इसका अगर हम अगर हम बात करें राइट फेस है वही उसका लेफ्ट फेस है, जो इसका राइट फेस है वही इसका लेफ्ट फेस है, इसका मतलब ये भी आइडेंटिकल है, दो पेयर हो गया। तीसरा पेयर क्या हो जाएगा, जो इसका टॉप है, जो इसका टॉप फेस है वही इसका बॉटम फेस भी है, जो इसका टॉप है वही इसका बॉटम है। तो ये तीन आइडेंटिकल फेस मिल गया, तीन आइडेंटिकल फेस मिल गया। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, अगर हम करेक्ट आंसर की बात करें तो B is the correct option हो जाएगा। लिखेंगे a cuboid has three pair of identical face. आइए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी की तरफ चलते हैं, सॉरी एटी की तरफ। अब इसमें बोला है कि the factorization of x cube minus x would be, तो देखिए हमारे पास इसका फैक्टराइजेशन क्या होगा। तो सबसे पहला काम है कि x कॉमन ले लीजिए, यहाँ से x कॉमन ले लीजिए तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन बचेगा, एक्स स्क्वायर माइनस वन बचेगा। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन में एक्स स्क्वायर माइनस वन कुछ ऐसा ऑप्शन नहीं मिल रहा है। आ, फिर इसके बाद हम क्या करेंगे, ये देखिए a square minus b square का फॉर्मूला कितना होता है, a plus b a minus b. तो उस इस वाले फॉर्मूले से ये भी टूट जाएगा, क्योंकि हम वन को वन का स्क्वायर लिख सकते हैं, वन को हम वन का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो यहाँ से हो जाएगा एक्स अपनी जगह है, यहाँ हो जाएगा एक्स माइनस वन और एक्स प्लस वन। अब देखिए कहाँ पर ये ऑप्शन मिल रहा है, कहाँ पर ये ऑप्शन मिल रहा है। तो थोड़ा ध्यान से देखिएगा, बी और डी, बी और डी दोनों एक जैसे दिख रहा है, थोड़ा सा डिफरेंस किया है, थोड़ा सा डिफरेंस किया है। यहाँ पर वन प्लस एक्स, यहाँ पर एक्स प्लस वन लिखा है, यहाँ पर वन माइनस एक्स, यहाँ पर एक्स माइनस वन लिखा है। लेकिन हमें क्या करना है, हमें अपने फैक्टर को देखना है। हमने जो अपना फैक्टर किया है तो x, x minus one, x plus one मिला, इसका मतलब ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, डी फॉर दिल्ली करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 81 की तरफ। Two identical cube each of volume 64, इनका वॉल्यूम कितना 64 सेंटीमीटर क्यूब है, are joined together end to end, what is the surface area of resultant cuboid. तो दो क्यूब है, दो क्यूब है, इसको एंड टू एंड जोड़ दिया गया, दो क्यूब को एंड टू एंड जोड़ दिया गया। मान कि हमारे पास पहला क्यूब ये हो जाएगा, थोड़ा उतना समझ अंडरस्टैंडिंग समझ लीजिए कि क्यूब है, ठीक है। तो हमने क्या किया, इसको, इस क्यूब को, एक क्यूब हमारे पास ये हो गया और दूसरे को भी यही जोड़ दिया गया, दूसरे क्यूब को भी कुछ ऐसा ही जोड़ दिया गया।
ठीक है, जोड़ दिया गया, ये दोनों क्यूब को आपस में जोड़ दिया गया। और फिर उसके बाद जो हमें रिजल्टेंट फिगर मिला है तो हमें क्यूबॉइड मिल गया है, ये क्या मिल गया, क्यूबॉइड मिल गया। तो उस केस में बोला था कि उस केस में इस क्यूबॉइड का सरफेस एरिया बताओ कितना होगा। अब देखिए एक का वॉल्यूम गिवन है, हमें पता है कि वॉल्यूम ऑफ क्यूब कितना होता है, साइड का क्यूब, साइड का क्यूब होता है, ठीक है, volume of cube is equal to side का क्यूब होता है। तो यहाँ पर 64 गिवन है, 64 is equal to A cube. तो 64 हमने कि-, अ, 64 को हम कितना ले सकते हैं, 4 का क्यूब is equal to A का क्यूब, ठीक है। तो यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 4, ए की वैल्यू साइड की वैल्यू 4 आ गई। इसका मतलब, अ, आपका ए लेंथ 4 हो जाएगा, सॉरी ए 4 हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक 4 हो जाएगा, और ए भी 4 हो जाएगा, ए भी 4 हो जाएगा, ठीक है, सब 4 4 4 है। लेकिन ए फोर और ए फोर तो कितना हो जाएगा, four plus four is equal to नीचे वाला क्वांटिटी 8 हो जाएगी। तो इसका लेंथ अब बढ़ जाएगा, अब जो रिजल्टेंट क्यूब, रिजल्टेंट फिगर आ गया इसका लेंथ बढ़ जाएगा, 8 हो जाएगा, ठीक है, यहाँ से लेंथ 8 हो जाएगा। तो फॉर्मूला हम अप्लाई करके, अ, सरफेस एरिया निकाल लेते हैं। अब आइए सरफेस एरिया ऑफ क्यूबॉइड देखते हैं कितना होता है। Surface area, surface area of cuboid is equal to कितना होता है, 2 time of L B plus B H plus H L, ये फॉर्मूला होता है, L B plus B H plus H L. अब 2 बाहर रखिए इसको, अंदर मल्टी, देखिए एल इंटू बी, एल कितना है 8 है, बी हमारे पास कितना है 4 है, प्लस बी एच तो 4 into four plus H L तो 4 इंटू एट, कितना हो जाएगा यहाँ से 2, यहाँ से आठ चौका बत्तीस, thirty two plus sixteen plus thirty two. अब इसको ऐड कीजिए, कितना मिल जाएगा आपके पास, 2 ब्रैकेट में जाएगा four plus two plus two four plus, six, ten की zero carry one, three plus three six plus one seven plus one carry eight, तो एटी आ गया। तो two into eighty is equal to one sixty, one sixty is the correct answer. क्योंकि एरिया पूछा था इसलिए कितना हो जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि एरिया पूछा था इसलिए सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से जो करेक्ट ऑप्शन क्या उतना हो जाएगा, A is the correct option हो जाएगा यहाँ से। आई होप क्लियर है। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question number 82, question number 82 की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 82 में बोला कि the radius of, the radius, sorry, sorry, the ratio of the radii of two, uh, right circular cylinder is one is to two and the ratio of their height is four is to one, then the ratio of the volume. तो इसके वॉल्यूम में बताना है कितने का रेशियो होगा। देखिए दो चीज़ों, दो चीज़ यहाँ पर गिवन है, उनकी, अ, उनके रेडियस का रेशियो गिवन है और उनके हाइट का रेशियो गिवन है। तो उनके वॉल्यूम का रेशियो पूछा है कि उनके वॉल्यूम का रेशियो कितना होगा। तो डायरेक्ट आपको फॉर्मूला है अप्लाई करना है, डायरेक्ट यहाँ पर फॉर्मूला अप्लाई करना है। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, अगर पहले का रेशियो, पहले का हमने आर, मतलब आर मान लेते हैं, तो दूसरे कितना हो जाएगा, टू आर हो जाएगा, क्योंकि वन इस टू टू का रेशियो है। और पहले की हाइट अगर हमने एच मान लिया तो फोर एच हो जाएगा और यहाँ पर एच हो जाएगा रेशियो, ये रेशियो का फॉर्म है। अब आइए पहले का वॉल्यूम हमने वी वन मान लिया और दूसरे का वॉल्यूम हमने वी टू मान लेते हैं। पहले का वॉल्यूम हमने वी वन मान लिया, दूसरे का वॉल्यूम वी टू ले लेते हैं। तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर कितना होता है, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, पहले आपको वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर पता होगा तभी यहाँ पर सॉल्व हो पाएगा। तो पाई कितना होता है, pi R one square into H हो जाएगा, H one upon pi R two square into H two. ये हमारे पास फॉर्मूला हो गया, एच वन एच टू में हमने लिख लिया। तो ये हमारे पास देखिए आर वन है, ये हमारे पास are to है, ये हमारे पास एच वन है, ये हमारे पास एच टू है। सबकी वैल्यू पुट कर दीजिए आप, सबकी वैल्यू पुट कर दीजिए, देखिए आपको आंसर दिख जाएगा कितना आंसर मिल रहा है। तो ये हमने वैल्यू जब पुट किया, जब हमने वैल्यू पुट किया, पाई से पाई कट गया पहले, तो पहले क्या होगा, पाई से पाई कट जाएगा। और आर वन, आर वन की वैल्यू कितना आर है, तो आर के स्क्वायर आर ही रहने वाला है। और एच वन, एच वन कितना है, फोर एच है, तो यहाँ पर फोर एच हो जाएगा। अपॉन are to कितना टू है, तो टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, फोर आर हो जाएगा, फोर आर स्क्वायर हो जाएगा। इंटू एच टू कितना, एच टू हमारे पास एच है तो एच रहेगा। तो अब हमारे पास कितना बच गया, देखिए आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, और एच से एच कैंसिल आउट, फोर से फोर कैंसिल आउट, सब कैंसिल आउट हो गया। कितना बच गया हमारे पास, वन बाई वन बच गया, वन बाई वन। इसका मतलब V one is to V two का रेशियो कितना, वन इस टू वन का रेशियो, वन इस टू वन का रेशियो, तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर दिख रहा है ना, यहाँ पर आपको साफ साफ दिख रहा है कि जो V one by V one is equal to V two आ गया, क्योंकि वन इस टू वन का रेशियो हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया, इसका मतलब कितना हो जाएगा, वन इस टू वन का रेशियो हो जाएगा यहाँ से। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एटी, एटी थ्री की तरफ। देखिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन रिपीटेड है, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि the area of rectangle is given by, even polytechnic में भी क्वेश्चन आया हुआ है, क्लास इलेवेंथ के भी, क्लास इलेवेंथ में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। ये जो क्वेश्चन है आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि the area of rectangle is given by, कितना गिवन है हमारे पास, एरिया गिवन है सिक्स एक्स स्क्वायर वाई प्लस का फोर वाई स्क्वायर एक्स, ये हमारे पास एरिया गिवन है, वेरिएबल के फॉर्म में गिवन है। And the width of the rectangle is given by two x, और इसका विड्थ गिवन है, हमें पता है कि area is equal to formula कितना होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब यहाँ पर हमसे फाइंड द पैरामीटर, इसका पैरामीटर पूछना है कि इसका पैरामीटर कितना होगा। देखिए आपको विड्थ गिवन है लेकिन लेंथ नहीं गिवन है, तो लेंथ को हमने एल ही रखा और विड्थ हमें जो गिवन था हमने विड्थ को विड्थ लिख दिया टू एक्स वाई। अब आपको क्या करना है कि इसका जो लेफ्ट हैंड साइड है, लेफ्ट हैंड साइड में कुछ टू एक्स वाई कॉमन लेना है, मतलब two x y into, into मतलब two x y into L के फॉर्म के आपको बनाना है राइट हैंड साइड में, लेफ्ट हैंड साइड में। तो देखिए अगर हमने टू एक्स वाई कॉमन लिया, टू एक्स वाई हमने अगर हमने कॉमन लिया तो फर्स्ट वाले में से टू जाएगा तो थ्री बचेगा, यहाँ से एक्स स्क्वायर में से एक्स गया एक्स बचा, वाई में से वाई गया वन बचेगा, प्लस फोर में से टू गया टू बचेगा, वाई में से वाई जाएगा तो वाई बचे, वाई स्क्वायर में से वाई गया तो वाई बचा और एक्स से एक्स चला गया, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा L into two X Y. अब ऑन कंपेयरिंग, अगर हम कंपेयर करें, अगर हम कंपेयर करें तो हमारे पास कितना एल की वैल्यू कितना आ जाएगा, L is equal to three X plus two Y, ये हमारे पास एल की वैल्यू आ गई। फिर उसके बाद बोला पैरामीटर बताना है कि पैरामीटर कितना होता है। हमें पता है कि पैरामीटर कितना होता है। अगर हम पेरीमीटर की बात करें two time of L plus B होता है रेक्टेंगल का, जो रेक्टेंगल का पैरामीटर यही होता है two time of L plus B. अब टू को एज इट इज रहने दीजिए और एल की जगह पर रख दीजिए three X plus two Y. अब प्लस प्लस हमारे पास कितना ब्रेथ कितना ब्रेथ कितना गिवन है टू एक्स वाई। अब यहाँ पर कुछ कॉमन नहीं मिला है तो हम ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन देखने से पहले टू को अंदर मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो थ्री टू जा six X plus four Y plus का फोर एक्स वाई। तो सिक्स एक्स कहाँ आया, सिक्स एक्स फर्स्ट में आया, लास्ट में आया। फिर उसके बाद फोर वाई कहाँ आया, फोर वाई लास्ट में आ रहा है, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, D for Delhi option correct हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर एटी फोर की तरफ। देखिए देखने में काफ़ी ज़्यादा पेचीदा लेकिन बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसके बारे में बात करते हैं हम। हालांकि ये भी पावर एंड एक्सपोनेंट से ही है, अभी दो, एक क्वेश्चन ऊपर गया, दूसरा क्वेश्चन आपको पावर एंड एक्सपोनेंट से यहाँ देखने को मिला है। पावर एंड एक्सपोनेंट में क्या बोला गया कि ए रेज बी है और रेज सी है, ठीक है। तो हम क्या लिखते हैं, A raise B into C, मतलब पावर रेज पावर क्या होता है आपस में मल्टीप्लाई। लेकिन कोई अगर ऐसा हो कि A raise B raise C, ठीक है, तो इसको आप ए नहीं लिख सकते, is not equal to A raise B into C, A इसके बराबर नहीं होगा, ए इसके बराबर नहीं होगा। तो अब आपको ये भी ध्यान देना कि A A in A raise B whole raise C है, A raise B whole raise C है, तब जाके बी, बी इंटू सी करेंगे आप। अगर A raise B B raise C है तो इसको हम A raise B into C नहीं लिख सकते, तो ये भी थोड़ा आपको ध्यान देना पड़ेगा, कभी कभी ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। अब देखिए इसका मतलब दोनों आपस में पावर है तो हम इसको आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो लिख देंगे, मतलब यहाँ पर कितना हो जाएगा minus two into minus one is equal to two हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, पूरे की जगह पर, पूरे की जगह पर देखिए minus one by two raise to a whole raise कितना लिख सकते हैं, माइनस टू हो जाएगा यहाँ पर, ये वाला टू इसके साथ मल्टीप्लाई को टू बन गया। अब आगे देखिए, आप देखिए यहाँ फिर से वही raise A raise B raise C मिल रहा है, तो यहाँ पर कितना लिख सकते हैं minus one by two raise two two जा फोर हो जाएगा, टू टू जा फोर। अब देखिए पावर हमारे पास एक इवन नंबर, इसलिए नेगेटिव वाला क्वांटिटी पॉजिटिव बन जाएगा। और वन के पावर फोर की वैल्यू वन होगी और टू के पावर फोर की वैल्यू कितना हो जाएगा, टू टू जा फोर टू जा एट टू जा सिक्सटीन हो जाएगा। तो वन बाई सिक्सटीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, वन बाई सिक्सटीन इसका correct answer option number A correct हो जाएगा, ठीक है, ए फॉर अमेरिका करेक्ट हो जाएगा। अब आइए नेक्स्ट चलते हैं ऑप्शन क्वेश्चन नंबर एटी फाइव की तरफ। बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछा गया है कि if if we draw throw a coin the sample space will be. तो देखिए किसी कॉइन को अगर हम थ्रो करें तो या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा, तो सैंपल स्पेस हमारे पास यही हो जाएगा, क्योंकि एक कॉइन है इसलिए सैंपल स्पेस टू हो जाएगा, तो एच टी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, एच टी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एटी सिक्स की तरफ। एटी सिक्स में आइए, A rational number can be express as the terminating decimal if it, uh, if, uh, its denominator has a factor. अगर एक नंबर, एक परिमेय संख्या तभी, uh, मतलब हमारे पास टर्मिनेटिंग डेसिमल मिलेगा जब उसके डिनोमिनेटर में क्या होना चाहिए। तो हमें पता है कि उसके डिनोमिनेटर में अगर टू और फाइव है, उसके डिनोमिनेटर में अगर टू और फाइव है तो वो टर्मिनेट हो जाएगा। अदरवाइज टू एंड फाइव के अलावा कोई सा भी नंबर हो, जैसे थ्री हो गया, कोई सा भी प्राइम नंबर थ्री हो गया, सेवन हो गया, इलेवन हो गया, थर्टीन हो गया, मतलब कोई सा भी प्राइम नंबर इन टू और थ्री के अलावा कोई सा भी प्राइम नंबर आ गया तो उस केस में रिपीटिंग बन जाता है। उस केस में क्या होता है, वो रिपीटिंग होता है, टर्मिनेटिंग नहीं होता है। ठीक है, और नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट। अगर देखिए खाली टू हो तो भी क्या होगा, तो भी क्या कहलाएगा, टर्मिनेटिंग। खाली फाइव हो तो भी टर्मिनेटिंग, और टू एंड फाइव है तो उस केस में भी टर्मिनेट होता है। क्योंकि देखिए अगर टू है तो हम लिख सकते हैं फाइव के पावर जीरो, फाइव पावर जीरो का मतलब वन हो गया। अगर फाइव है तो हम ये भी लिख सकते हैं टू के पावर जीरो, हम ये भी लिख सकते हैं। तो हर केस में टू एंड फाइव आ ही जाएगा, टू एंड फाइव। और ये भी बताया जाता है कि टू के पावर एम और फाइव के power N, where M and N belongs to whole number. यहाँ पर नेचुरल नंबर से नहीं बिलोंग कराता है, यहाँ पर बिलोंग कराता है होल नंबर। और कुछ ऊपर कुछ भी हो हमें उससे नहीं मतलब है, ऊपर कुछ भी हमें उससे मतलब नहीं है, बस नीचे कितना होना चाहिए, टू के पावर एम इंटू फाइव के power N, where M and N belongs to whole number. Whole number से बिलोंग करते हैं, कुछ इस फॉर्म में मिलेगा तो क्या कहलाएगा, टर्मिनेटिंग कहलाएगा। वो क्या कहलाएगा, terminating, uh, rational number, terminating rational number. और नेक्स्ट चलते हैं, इसमें बोला है कि a fa-, a father is four time as old as his son. तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, सन के एज को एक्स मान लेते हैं, तो फादर कितना हो जाएगा, फोर टाइम है तो फोर एक्स हो जाएगा। कह रहा five year ago he was seven time as old as his son was. ठीक है, अब देखिए पाँच साल एगो, पाँच साल पहले जाते हैं तो पाँच साल पहले फादर के एज में से पाँच साल घटाते हैं तो सन के एज में भी से तो पाँच साल घटेगा। और फादर क्या हो जा रहा है, सेवन टाइम हो जा रहा है, इसका मतलब सेवन टाइम हमने यहाँ पर एक दिया, फादर सेवन टाइम हो गया। अब इसे सॉल्व कर लीजिए, आपको डायरेक्ट आंसर मिल जाएगा। अब किसका बोला जाता है present age of son, son का प्रेजेंट एज मतलब एक्स की वैल्यू पूछा है, तो यहाँ पर फाइंड कर लीजिए four x minus five is equal to seven x minus का थर्टी फाइव। ठीक है, तो अब इसको इधर ले जाइए, इसको इधर लाइए, वेरिएबल एक साइड कांस्टेंट एक साइड, तो थर्टी फाइव इधर आके पॉजिटिव का थर्टी फाइव हो जाएगा, minus five is equal to seven x minus का फोर एक्स। तो यहाँ से कितना हो जाएगा थर्टी, यहाँ से कितना हो जाएगा थर्टी, और यहाँ से कितना मिल जाएगा थ्री एक्स। तो सीधे क्लियरली दिख रहा है कि कट जाएगा टेन टाइम में, तो एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगा ten, x is equal to ten is the correct option हो जाएगा, x is equal to ten correct option हो जाएगा, B for Banaras correct answer. ठीक है, ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा बी। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एटी एट की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है कि which of the following is a regular quadrilateral. अब रेगुलर क्वाड्रेटल क्या होता है? ऐसा क्वाड्रेटल जिसके सारे साइड इक्वल, सारे एंगल इक्वल, सारे डायगनल इक्वल, डायगनल एंगल और साइड सभी कुछ इक्वल होता है, उसे हम क्या बोलते हैं? रेगुलर बोलते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ हमें ऑप्शन ए मिल रहा है, सॉरी ऑप्शन नंबर ए मिल रहा है स्क्वायर, जिसके क्या है सारे साइड इक्वल है, सारे एंगल इक्वल है, सारे डायगनल इक्वल है। अदरवाइज आप रेक्टेंगल की बात करेंगे तो रेक्टेंगल में हमारे पास सारे साइड इक्वल नहीं मिलेगा, काइट में सारे एंगल इक्वल नहीं मिलेगा, ठीक है। और अगर ट्रेपेजियम की बात करें तो ट्रेपेजियम में सारे साइड इक्वल नहीं है, तो यहाँ से रेगुलर क्या हो जाएगा, A is the correct option हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर 89 की तरफ चलते हैं। In a histogram representation the height of bar represented dash of the class interval. तो इसमें क्या करते हैं, फ्रिक्वेंसी को हम रिप्रेजेंट करते हैं। जो हम फिगर बनाते हैं तो फिगर में जो देखते हैं उतार चढ़ाव चलता है, तो ये क्या होता है, ये फ्रिक्वेंसी होता है, ठीक है। ये क्या होता है हमारे पास, फ्रिक्वेंसी होता है। और कुछ ऐसे भी जो बनता है तो हम इसको रिप्रेजेंट क्या करते हैं, यहाँ पर ये फ्रिक्वेंसी होती है कि कितनी फ्रिक्वेंसी हमारी है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा C, C for Chennai correct answer हो जाएगा। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 90 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 90 में बोला है कि if a number seven B two three is multiple of three then the possible value of B will be. तो हमें देखिए, हमें क्या पता है यहाँ पर, हमें मालूम है कि अगर नंबर का सम थ्री से डिविजिबल है तो नंबर भी थ्री से डिविजिबल होते हैं। नंबर का सम अगर थ्री से डिविजिबल है तो नंबर भी थ्री से डिविजिबल होगा। तो आइए पहले जो नंबर गिवन है उसको सम कर लेते हैं। तो देखिए सेवन प्लस थ्री हो जाएगा ten plus two twelve, twelve plus B हो जाएगा, ट्वेल्व प्लस बी। अब बी कैसी कौन कौन सी वैल्यू पुट करने पे नंबर थ्री से डिविजिबल होगा, बस हमें वही देखना है। बी कैसी कौन कौन सी वैल्यू पुट करने पे नंबर थ्री से डिविजिबल होगा। तो देखिए पहला ऑप्शन आते हैं, तो अगर हमने बी की वैल्यू जीरो रखा तो कितना हो जाएगा twelve, twelve is divisible by three, हाँ है डिविजिबल तो हो जाएगा। अब थ्री रखेगा तो कितना हो जाएगा फिफ्टीन हो जाएगा, फिफ्टीन क्या डिविजिबल है थ्री से, हाँ है, तो ये ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, A for America correct option हो जाएगा, ठीक है। बाकी और ऑप्शन आप पुट करके देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर थ्री पुट करेंगे तो डिविजिबल होगा क्योंकि फिफ्टीन बन जाएगा, लेकिन जैसे ही फाइव पुट करेंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, सेवनटीन हो जाएगा, seventeen is not divisible by three, इसलिए ऑप्शन ए चला जाएगा। वही अगर फोर पुट करेंगे तो हो जाएगा सिक्सटीन, हमें पता है कि सिक्सटीन थ्री से डिविजिबल नहीं है, इसलिए ये ऑप्शन चला जाएगा। और वही यहाँ पर वन पुट करते तो कितना हो जाएगा थर्टीन, थर्टीन भी थ्री से डिविजिबल नहीं है, तो ऑप्शन करेक्ट क्या हो जाएगा, करेक्ट ए हो जाएगा, ए फॉर अमेरिका करेक्ट हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 91, 91 में बोला, बोला है कि if eighty percent of x is इतना kilometre then the value of x. तो आइए इसकी वैल्यू निकाल लेते हैं। तो एटी परसेंट ऑफ मतलब होता है मल्टीप्लाई ऑफ एक्स, किसका, एक्स का, इज इक्वल टू कितना है थ्री फोर्टी, थ्री फोर्टी हमने लिख दिया। अब देखिए वन जीरो से वन जीरो गया, सिंपल सा। अब बाकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो एक्स इज इक्वल टू देखिए थ्री फोर्टी अपनी जगह, ए डिनोमीटर में इधर जाकर न्यूमरेटर में चला जाएगा, ए न्यूमरेटर इधर आके डिनोमीटर में आ जाएगा यहाँ से, ठीक है। अब इसे कट कर लीजिए आप, अब इसे कट करते हैं तो एट वन जा, देखिए इसे एट से कट करते हैं, एट वन जा एट, एट फोर जा थर्टी टू, एट फोर जा थर्टी टू, बचेगा कितना, यहाँ से होगा टू ट्वेंटी, एट टू जा सिक्सटीन, अब बचेगा फोर, फोर्टी हो जाएगा, पॉइंट लग जाएगा, फाइव टाइम में कट जाएगा, ठीक है। तो इतना हमारे पास है फोर्टी टू पॉइंट फाइव आ जाएगा, लेकिन मल्टीप्लाई में जब टेन करेंगे तो कितना मिल जाएगा, four two five, four two five, तो एक्स की वैल्यू कितना हो जाएगा, four twenty five, four twenty five kilometre, option C correct हो जाएगा, C for Chennai correct option हो जाएगा, ओ sorry C for Chennai is the correct option हो जाएगा। आई नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 91 की तरफ, 92, अच्छा 91 ही था, यस 92 की तरफ चलते हैं। तो इसमें बोला है कि the mark, the mark price of an article is hundred rupees and it sold is seventy five, seventy six rupees, then the discount rate, तो डिस्काउंट रेट आपसे पूछा है, तो सीधे याद रखिए जो डिस्काउंट रेट होता है, डिस्काउंट रेट, डिस्काउंट परसेंट जो है वो डायरेक्ट इज इक्वल टू याद रखिएगा। तो यहाँ से हो जाएगा डिस्काउंट कितने का दिया गया है, तो hundred minus seventy six multiply by hundred हो जाएगा अपॉन में मार्क प्राइस, हाँ मार्क प्राइस कितना हंड्रेड है, ये आपका डायरेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा, डायरेक्ट आंसर आपको मिलेगा ही। तो देखिए हंड्रेड से सीधे हंड्रेड कट गया, हंड्रेड सीधे हंड्रेड कट गया, और यहाँ देखिए कितना आपका आ रहा है, कितना परसेंट आ रहा है, तो ये हमारे पास आ जाएगा यहाँ से जब हम इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो twenty four percent, twenty four percent क्या, ट्वेंटी फोर परसेंट मिला है इसको डिस्काउंट, कितना डिस्काउंट मिला है डिस्काउंट परसेंट, ट्वेंटी फोर परसेंट यहाँ से डायरेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आपको बस इतना याद रखना है कि कितना हो जाएगा discount, discount multiply by hundred upon mark price, mark price, आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है। तो डायरेक्ट इस वाले फॉर्मूले को लगाइए और डायरेक्ट आंसर पाइए। आइए क्वेश्चन नंबर 93 की तरफ चलते हैं। For what value of x expression इतना एंड इतना will become equal, तो एक्स किस वैल्यू के लिए इक्वल होगा, तो सबसे पहले हम इक्वल करके वो जो हमें ऑप्शन गिवन उसको वन बाई वन पुट करके देख लेते हैं, सबसे आसान हो जाएगा। तो five x minus six is equal to two x plus three. अब देखिए जब हम एक्स की वैल्यू जीरो रखेंगे तो ये नेगेटिव हो जाएगा या पॉजिटिव, तो ये तो जीरो तो ऑप्शन होगा नहीं, ठीक है। अब आते एक्स की वैल्यू टू पुट करते हैं, जब टू पुट करेंगे तो फाइव टू जा टेन माइनस सिक्स यहाँ हो जाएगा फोर, और इधर कितना हो जाएगा फोर प्लस, यहाँ हो जाएगा टू टू जा फोर प्लस थ्री नाइन हो जाएगा, तो ए भी ऑप्शन चला गया, ऑप्शन बी भी चला गया। ऑप्शन सी रखते हैं, ऑप्शन सी देखिए नेगेटिव है तो यहाँ रख देंगे तो पूरा नेगेटिव हो जाएगा और ये पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है हमें, ऑप्शन मतलब नेगेटिव मिलेगा, ये मोस्ट नेगेटिव मिलेगा और ये लेस नेगेटिव मिलेगा, तो दोनों हमारे पास बराबर नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर सी रख के देख लेते हैं, डायरेक्ट हम ऑप्शन सी रख के देख लेते हैं। तो फाइव थ्री जा fifteen minus six is equal to ए कितना हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स प्लस थ्री, तो देखिए यहाँ भी नाइन आ रहा है, यहाँ भी नाइन आ रहा है, तो nine is equal to nine हो गया, तो option for D D correct हो जाएगा, डी फॉर दिल्ली करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 94 की तरफ।
If the cost price of 12 shirt is equal to the selling price of 10 shirt then profit percent is, तो प्रॉफिट परसेंट आपसे पूछा प्रॉफिट परसेंट कितना होगा, तो सिंपल से इसका भी याद रखिएगा। आपको क्या करना है, प्रॉफिट परसेंट निकालना है, प्रॉफिट परसेंट निकालना है। तो प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला है कि कितना पहले प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट कितना हो रहा है, बेच कितना रहा है, मतलब कॉस्ट प्राइस कितने का था 12 का, और सेल कितने में किया 10 में, तो ये प्रॉफिट हो गया, ठीक है, प्रॉफिट हो गया मल्टीप्लाई बाई 100। जैसे प्रीवियस वाले क्वेश्चन में क्या था, अपॉन में क्या था, अपॉन में क्या था, कितने, कितना सेल किया शर्ट, शर्ट कितना सेल किया 10, यहाँ 10 हो जाएगा। तो इसको सॉल्व कीजिए तो कितना हो जाएगा, देखिए ये हमारे पास बच जाएगा 2 मल्टीप्लाई बाई 100 डिवाइड बाई 10, एक जीरो से एक जीरो गया तो कितना हो जाएगा 20, तो 20% क्या हो रहा है, इससे प्रॉफिट हो रहा है, 20% इससे प्रॉफिट हो रहा है, तो बी फॉर बनारस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 95 की तरफ। Find the number of side of regular polygon whose each interior angle has measure of 45। तो हमें पता है कि एक्सटीरियर एंगल का सम कितना होता है 360, टोटल हमारे पास कितना होता है 360, और एक, एक एंगल कितने के गिवन है 45 का। अब इसे कट कर लीजिए तो 8 टाइम में कैंसिल आउट हो जाएगा, 8 टाइम में कैंसिल आउट हो जाएगा, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी फॉर दिल्ली करेक्ट हो जाएगा, इसका 95 का डी फॉर दिल्ली करेक्ट हो जाएगा। और नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 96 की तरफ। कह रहा है which of the following is a binomial. Binomial मतलब जिसमें दो टर्म हो, तो देखिए यहाँ पर सिंगल टर्म है, यहाँ पर क्या है सिंगल टर्म है, और यहाँ पर देखिए 1 2 3 ये ट्राइनोमियल है, पहला मोनोमियल है, दूसरा ट्राइनोमियल है, और ये भी मोनोमियल है, तो बस क्या गया option B, B for Banaras correct हो जाएगा, बाइनोमियल है क्योंकि इसमें दो टर्म है, इसमें दो टर्म है, ठीक है। और नेक्स्ट चलते हैं 97 की तरफ। इसमें बोला कि how can the statement, how can the statement 3/4 of a number is four, 5 more than its 2/3 part be express as the equation. अब इसमें हम आते हैं पहले, तो कह रहा है किसी भी नंबर का 3/4, हमने वो नंबर एक्स मान लिया, तो 3/4 ऑफ एक्स इज 5 मोर देन, क्या है ए 5 मोर देन है, 5 मोर देन तो इज इक्वल टू कितना हो जाएगा 2/3 एक्स के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो आप देखते हैं एक कौन सा ऑप्शन करेक्ट मिल रहा है यहाँ पर, तो ये ऑप्शन मिलाते हैं, एक minute hold down hold down. यहाँ पर क्या है इज बोला ना, तो इज का मतलब इक्वल टू होता है, इज मतलब क्या होता है इक्वल टू, तो equal to five more than, five more than its two by three part, two by three part, ये हमारे पास हो जाएगा कोई ऑप्शन। तो देखिए ऐ-, ऐसा कौन सा ऑप्शन मिल रहा है, तो देखिए टू, अ, थ्री बाई टू और टू बाई थ्री के पार्ट में, इसलिए हमने इसका एलसीएम नहीं लेना है, सीधे, अ, अ, अपने आंसर को मिला देना है। तो अपने आंसर को मिलाइए तो थ्री बाई फोर यहाँ मिल रहा है, एक्स यहाँ मिल रहा है, ठीक है, और two by three x, two by three x, five, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ए फॉर अमेरिका करेक्ट हो जाएगा, इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। और नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 98 की तरफ।
इसमें क्या बोला है कि if, if a, a square plus b square is equal to forty eight and a minus b is equal to four, then find the value of a b. तो ए इंटू बी की वैल्यू फाइंड करना है। तो सिंपल सा ए माइनस बी का होल स्क्वायर आप लगा दीजिए, ए माइनस बी का whole square is equal to a square plus b square और माइनस का टू ए बी, ये फॉर्मूला होता है। अब हमें ए बी की वैल्यू चाहिए तो टू ए बी को हम इधर लाते हैं, तो टू ए बी इधर आ गया और इसको इधर ट्रांसफर कर लेते हैं। अब देखिए a square plus b square की जगह कितना लिख सकते हैं हम, फिफ्टी एट, यहाँ हो जाएगा फिफ्टी एट। और ए जनाब उधर जाके माइनस हो जाएंगे तो माइनस का, अ, इसकी वैल्यू फोर, फोर के स्क्वायर सिक्सटीन हो जाएगा, फोर के स्क्वायर सिक्सटीन हो जाएगा। अब इसे सब्ट्रैक्ट कीजिए तो एट में से सिक्स गया टू बचा, फाइव में से वन गया फोर बचा, ठीक है। और ये हो गया A B, two A B, two A B. तो हमने क्या टू को इधर ट्रांसफर कर दिया तो कितना हो जाएगा, ए बी की वैल्यू ट्वेंटी वन आ जाएगा, ए बी की value twenty one, C for Chennai correct हो जाएगा, सी फॉर चेन्नई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्टी नाइन की तरफ, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी नाइन की तरफ चलते हैं। Uh, which of the following statement is true when the cal-, uh, calculating interest compounded half yearly while keeping the principal constant। अब प्रिंसिपल को कांस्टेंट रख के हमें हाफ ईयरली का हमें का-, देख, देखना है। तो देखिए हाफ हाफ कहाँ पर आया है, तो जब हाफ वर्ड का यूज़ देखना है तो हाफ वर्ड का यूज़ सी और डी में आया हुआ है। तो देखते हैं सी करेक्ट है कि डी। तो सी में कह रहा है कि, अ, सी में क्या ऑप्शन बोला है कि half the given annual rate as well as given the number of the event. और फिर डी में बोला कि half the given annual rate and double the given number of the year. तो इसका करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा, करेक्ट आंसर इसका आपका डी हो जाएगा, D for Delhi correct answer हो जाएगा। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर, अ, हंड्रेड की तरफ, जो आखिरी क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है कि if a bus travel one sixty kilometre in four hour and the train travel, uh, three, uh, uh, three twenty kilometre in five hour at a uniform speed, then the ratio of the distance travel by the, uh, by them in one hour is. तो आइए हम इनका रेशियो निकाल लेते हैं, इनके डिस्टेंस का रेशियो कि एक घंटे में, अ, एक घंटे में बस कितना चला और एक घंटे में ट्रेन ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, दोनों का डिस्टेंस, अ, रेशियो निकाल लेते हैं। तो अब देखिए, अ, जब चार घंटे में एक सौ साठ किलोमीटर चल रहा है तो एक घंटे में कितना चलेगा, तो उसके लिए हमने फोर से डिवाइड कर देना है। जब फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना मिलेगा, चार चौका सोलह यानी फोर्टी हो जाएगा, फोर्टी किलोमीटर एक घंटे में फोर्टी किलोमीटर चलेगा। और अगर हम ट्रेन की बात करें, ट्रेन की बात करें तो ट्रेन कितना चल रहा है, three twenty kilometre five hour में, तो एक आवर में कितना चलेगा, तो यहाँ से कितना हो जाएगा, अ, सिक्सटी फोर आ जाएगा, यहाँ से सिक्सटी फोर आ जाएगा। अब इन्हीं का रेशियो निकाल लेना आपको, फोर्टी बाई सिक्सटी फोर। तो देखिए दोनों के दोनों हम देख रहे हैं एट से कट रहा है, एट, एट से दोनों को दोनों कट रहा है, आठ पंजे चालीस, एट फाइव जा और आठ बट्टा चौंसठ, एट एट जा, ठीक है। तो यहाँ से कितना होगा, फाइव इस टू एट का रेशियो। अब देखते हैं ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, तो five is to eight option C correct हो जाएगा, सी फॉर चेन्नई करेक्ट हो जाएगा। तो ये रहा, अ, आपका हम्म, ये रहा आपका मैथमेटिक्स पार्ट। अगर आपको नेक्स्ट पार्ट जल्द से जल्द चाहिए, जितनी जल्दी चाहिए जितने जल्दी कमेंट कीजिए, उतने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, क्योंकि जितने ज़्यादा लाइक और व्यूज़ आएगा, जितने ज़्यादा लाइक और व्यूज़ आएगा उतनी ही जल्दी समझ लीजिए आपका सोल्यूशन अपलोड हो जाएगा। क्या पता आप लोग ज़्यादा लाइक और व्यू कर दो तो आज ही सोल्यूशन आ जाए, अदरवाइज़ कल, कल आने के चांसेस है, कल तक आपका साइंस का पोर्शन कवर कर दिया जाएगा। अब देखिए टोटल पाँच साल के पेपर को कवर किया जाएगा, टोटल पाँच साल का पेपर, एक दो साल है, टोटल पाँच साल का पेपर। अब बहुत सारे क्वेश्चन रिपीटेड आते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे रिपीटेड है। अगर आप इसी टाइप के क्वेश्चन को कर लो, इसी टाइप के क्वेश्चन को कर लो, देखिए पैटर्न तो सेम है, पैटर्न तो सेम है। अगर इसी टाइप के क्वेश्चन को आप अगर आप प्रैक्टिस कर ले रहे हो, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं, हंड्रेड में से हंड्रेड ठोक के आओ, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, तो आपको बस इतना करना है कि किसी तरीके से 85 प्लस लाने हैं आपको, 85 प्लस, 85 प्लस लाओगे तभी चांसेस है, कोई किसी भी कैटेगरी में हो 85 प्लस रहेगा तभी चांसेस है, उससे कम पर लेस चांस है, उससे कम पर बहुत ही लेस चांस है। तो 85 प्लस आपको स्कोर करके आने हैं। ठीक है, तो अब देख लीजिए जो आपका टफ लग रहा है उसको आप एक तरीके से स्किप भी कर सकते हो, उसको लास्ट में पढ़ना, जब एक दो दिन रह जाएगा एग्जाम का तब उस टाइम पढ़ना। अभी फिलहाल उस टॉपिक पर कमांड बनाओ जो आपका अच्छा पहले से है, उस पर ज़्यादा कमांड बनाओ। तो जो पेपर कवर किया जाएगा 2023 अभी कंटिन्यू चल रहा है, इसके बाद 2022 का होगा, फिर 2021 का होगा, फिर 2020 का होगा, देन लास्ट में 2019 का कवर किया जाएगा। तो पाँच साल का पेपर ये पिछले एक महीने के अंदर कवर किया जाएगा। और अगर आप डेली सोल्यूशन चाहते हो कि डेली इसका सोल्यूशन मिले, डेली सोल्यूशन चाहते हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे शेयर करो, जितना ज़्यादा व्यूज़ आएगा उतने ही जल्दी आप लोग का वीडियो, मतलब उतनी जल्दी आपका वीडियो अपलोड होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना बहुत ख्याल रखें। Thanks for watching.